मॉर्निंग बच्चों, इस वीडियो में हम लोग आप लोगों के एसएससी का 16 chapter democracy and social movement cover करने वाले हैं। तो Democracy के बारे में आप लोग काफ़ी कुछ जान चुके हो। अब जो Democracy का एक पार्ट आता है जिसको हम लोग बोलते हैं Social Movement, यानी कि सामाजिक आंदोलन, जो लोगों के द्वारा मूवमेंट किए जाते हैं अपनी मांगों को लेकर, अपने अधिकारों को लेकर। तो उसी के बारे में हम लोग देखने वाले हैं कि ये क्या होते हैं Social Movement और कैसे हमको ये हेल्प करते हैं Democracy को और स्ट्रांग बनाने में और मजबूत बनाने में लोकतंत्र को। तो Social Movement क्या होता है, ये किसी भी एक सोशल ग्रुप के द्वारा क्या होता है, अपने मांग को लेकर, है ना, किसी भी देश में या समाज में अपनी मांग को लेकर ये क्या करते हैं, या अपनी अधिकारों को लेकर, अपने राइट्स को लेकर ये फाइट करते हैं या फिर क्या करते हैं, आंदोलन करते हैं। तो इसी को हम लोग Social Movement बोलते हैं। तो Social Movement लोगों के द्वारा किया गया वह आंदोलन है जिसमें वो अपनी कुछ डिमांड रखते हैं या अपने अधिकारों की रक्षा के लिए वो क्या करते हैं, सरकार से या समाज से, देश से मांग करते हैं। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सामाजिक आंदोलन बोलते हैं। जैसे आप लोगों ने इससे पहले बहुत सारे आंदोलन सुन रखे होंगे, जैसे सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट हो गया, है ना, आ, या क्विट इंडिया मूवमेंट हो गया। तो ये सब जब गांधी जी के लीडरशिप में हम लोगों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ आंदोलन किए थे, वैसे ही क्या होता है, देश तो आज़ाद हो गया है, लेकिन किसी किसी सोसाइटी, किसी किसी समाज के लोगों को, है ना, किसानों को, या बहुत से ऐसे रूल्स और रेगुलेशन गवर्नमेंट लेकर आ जाती है, है ना, जिसके कारण क्या होता है, लोगों का हित प्रभावित होता है या लोगों लोगों का जो अधिकार है वो क्या होता है, उनसे छीनने लगता है। तो उसी की रक्षा के लिए, उसी के प्रोटेक्शन के लिए क्या होता है, लोग आंदोलन करते हैं, धरना देते हैं और अपने अधिकारों की मांग करते हैं। तो जैसे आप लोगों को पता है कि हमारे संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हमको क्या दिया गया है, बहुत सारे राइट्स दिए गए हैं, फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं। तो उन फंडामेंटल राइट्स में एक राइट क्या है, राइट टू फ्रीडम। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बताए हैं, बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे गए हैं। तो उसमें से आर्टिकल जो 19 है, 19 जो है, अनुच्छेद 19 क्या बोलता है, राइट टू फ्रीडम के बारे में बताता है। यानी कि जितने भी भारत के नागरिक हैं सबको स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। अब इस स्वतंत्रता के अधिकार में, राइट टू फ्रीडम में कौन-कौन से फ्रीडम हमको दिए गए हैं, जैसे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, यानी कि हम लोग अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं, जो भी हमारा थॉट है, जो भी हमारे व्यू पॉइंट्स हैं, है ना, उसको हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं। वैसे ही फ्रीडम टू फॉर्म एसोसिएशन, यानी कि संगठन बनाने की स्वतंत्रता। इससे पहले वाले चैप्टर में आप लोगों ने प्रेशर ग्रुप पढ़ा है, तो उसमें आप लोगों को बताया थे कि बहुत सारे टीचर्स एसोसिएशन होते हैं, है ना, लेबर यूनियन होते हैं, मजदूर संगठन, और भी ऐसे बहुत सारे लोगों का संगठन होता है, ग्रुप होता है, जो अपने कॉमन डिमांड्स को लेकर, मांगों को लेकर, है ना, जैसे आप लोग आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हो गए, शिक्षक हो गए जो हड़ताल वगैरह करते हैं, ऐसे सब बहुत सारे एसोसिएशन देखते हैं, संगठन देखते हैं।
है ना। वैसे ही हिंदू धर्म का संगठन हो सकता है या जाति का संगठन हो सकता है, अलग-अलग इसके बारे में आप, आप लोगों को ऑलरेडी प्रेशर ग्रुप वाले चैप्टर में बता दिए हैं। तो ये हमारा अधिकार है, हम, हम, हमको राइट दिया गया है कि हम लोग एसोसिएशन बना सकते हैं। वैसे ही फ्रीडम टू असेंबल, यानी कि हम लोगों को सभा करने की स्वतंत्रता दी गई है, यानी कि हम लोग शांतिपूर्ण किसी एक जगह पर इकट्ठे होकर क्या कर सकते हैं, मीटिंग कर सकते हैं, सभा कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, विचार विमर्श कर सकते हैं। तो इसी को क्या बोला गया है, फ्रीडम टू असेंबल। अब इन सब चीज़ों का हमारे इस चैप्टर से क्या रिलेशन है, तो इसको हम लोग समझेंगे। एक एग्जाम्पल दिया गया है आप लोगों के बुक में, एग्जाम्पल नहीं है, एक्चुअल में ये रियल इंसिडेंट है, जो कहाँ का है, तो नियामगिरी का है ये। अब नियामगिरी में क्या होता है, डोंगरिया कोंध मूवमेंट होता है। डोंगरिया कोंध मूवमेंट, ये कोंध क्या है, डोंगरिया क्या है, ये अभी हम लोग समझेंगे। और ये नियामगिरी क्या, क्या चीज़ है, कौन सा प्लेस कहाँ पर है। तो आप लोगों को हर एक पॉइंट को बहुत ध्यान से सुनना है। हो सकता है कौन सा क्वेश्चन आ जाए पता नहीं, है ना, वन मार्क्स टू मार्क्स या ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन में ऐसे मार्क्स, ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। हालांकि ये चैप्टर जो है वो शॉर्ट चैप्टर है, लेकिन फिर भी कुछ पॉइंट्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट है, तो उसको आप लोग ध्यान से सुनिएगा। तो नियामगिरी जो, नियामगिरी क्या है, एक्चुअल में ये हिल है, है ना, हिल मतलब पहाड़ी है। और ये जैसे पहाड़ी रहता है तो पहाड़ के आसपास जंगल भी होते हैं, फॉरेस्ट भी होते हैं, है ना। तो ये कहाँ पर प्लेस है नियामगिरी, ये ओडिशा में है। अब जहाँ पर जंगल रहते हैं, पहाड़ रहते हैं, वहाँ पर क्या रहते हैं, वहाँ पर, अ, ट्राइबल पीपल्स भी रहते हैं, है ना। ट्राइबल पीपल मतलब जनजातीय लोग, वहाँ के जो लोकल नेटिव हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, बॉक्साइट के डिपॉजिट देखने के लिए मिले। आप लोगों को geological survey of India GSI बताए थे, जो मिनरल्स वगैरह की खोज करता है। तो यहाँ पर क्या हुआ, नियामगिरी हिल्स के आसपास बॉक्साइट के बहुत बड़ा डिपॉजिट मिले, है ना, बहुत बड़े डिपॉजिट मिले, यानी कि भंडारण मिले। जब उसको माइंस करके निकाला जाएगा तो वहाँ पर बॉक्साइट मिलेंगे। अच्छा, ये जो बॉक्साइट है ये किसका और है, आप लोगों को बताया था, यानी कि किसका अयस्क है। बॉक्साइट खोद कर निकालेंगे तो क्या मिलेगा हमको, एल्यूमिनियम मिलेगा जब उसको प्यूरिफाई करेंगे तो, है ना। तो एल्यूमिनियम बनाने के लिए बॉक्साइट, और बताए थे आप लोगों को बॉक्साइट का सबसे ज़्यादा जो डिपॉजिट है वो उड़ीसा में ही है, ऐसे करके। तो यहाँ की जो स्टेट गवर्नमेंट थी उड़ीसा की, उसने क्या किया, एक कंपनी को टेंडर दिया, एक लीज में दिया, है ना। क्या नाम था उसका, वेदांता कंपनी करके। वेदांता कंपनी को ये परमिशन दिया, मतलब उनको यहाँ पर माइनिंग करने का परमिशन दिया या टेंडर दिया कि वो क्या करेंगे, यहाँ पर माइनिंग करेंगे। कब दिया, इन, इन ईयर 2004 में। तो वेदांता कंपनी, अब क्या होता है, कोई भी जब कंपनी माइनिंग वगैरह करती है तो उसको बहुत सारे परमिशन लेने पड़ते हैं, कागज़ वगैरह बनाना पड़ता है, अलग-अलग जगह पर परमिशन लेने पड़ते हैं। तो वो जब परमिशन मिल जाता है इनको, तभी जाके वो वहाँ पर माइनिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो इन लोगों ने अलग-अलग जगह पर जो भी इनके रिक्वायरमेंट थे, कागज़ वगैरह पेपर वगैरह बनवा लिया, है ना, और परमिशन ले लिया।
फिर इन्होंने माइनिंग करने के लिए वहाँ पर क्या किया, जितने भी अब माइनिंग करने के लिए वहाँ पर बताया ना, ये जैसे फॉरेस्ट है तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, उसको पेड़ों को काटना पड़ेगा, उस जगह को पूरा क्लीन करना पड़ेगा। तो वहाँ पर जो लोग रहते थे, वहाँ पर जो लोग रहते थे, जो ट्राइबल पीपल रहते थे, वही ट्राइबल कौन थे, वो कोंध थे, डोंगरिया कोंध। कोंध क्या है, एक ट्राइबल कम्युनिटी है, एसटी कम्युनिटी है। जैसे हम लोग बहुत सारे कम्युनिटी सुनते हैं, गोंड हो गया, हलवा हो गया, है ना, इसी प्रकार बैगा हो गया, बैगा जिसको हम लोग बोलते हैं, ये भी एक ट्राइबल कम्युनिटी है, ये सब, है ना, जनजातीय लोग हैं ये। तो यहाँ पर कोंध करके इन लोग जनजाति लोग रहते थे, तो वो इनके विरोध में आ गए। लगभग दस हजार लोग क्या हो गए, एक साथ इकट्ठा हो गए नियामगिरी हिल्स पर माइनिंग को अपोज करने के लिए, है ना, कि वो माइनिंग का विरोध करना चाहते थे। अब ये यहाँ पर माइनिंग का विरोध क्यों करना चाहते थे और सरकार यहाँ पर माइनिंग क्यों करवाना चाहती थी, तो इस कॉन्सेप्ट को पहले समझिएगा। सरकार माइनिंग यहाँ पर क्यों करवाना चाहती थी, तो इससे क्या होता, बॉक्साइट निकलता, बॉक्साइट से क्या मिलता, एल्यूमिनियम मिलता, एल्यूमिनियम इस, इस सरकार क्या करती, इसको बेचती, सरकार के पास में पैसा आता, सरकार उससे अपने राज्य का डेवलपमेंट करती, देश के पास पैसा आता, देश का डेवलपमेंट होता। तो ये पूरा प्रोसेस ये सोचकर सरकार कर रही थी। अब इससे ट्राइबल जो लोग थे उनको क्या दिक्कत था फिर तो, तो अगर आप लोग सोचिए कि यहाँ पर ट्राइबल यानी कि जनजाति होते कौन है, तो उनका पूरा जो लाइफ है, लाइवलीहुड है, जो जीवन है, वो इसी फॉरेस्ट पर तो डिपेंड करता है। यहाँ से वो क्या करते हैं, वुड कलेक्ट करते हैं, मेडिसिन कलेक्ट करते हैं, या उनका जो भी पूरा दिनचर्या है वो क्या होता है, जंगलों में ही, है ना, हंटिंग वगैरह करते हैं। तो ये सब पूरा टोटली इन लोग क्या होते हैं, जो जनजाति हैं वो फॉरेस्ट पर ही डिपेंडेंट रहते हैं। तो अगर फॉरेस्ट ही कट जाएगा तो और उनको यहाँ पर माइनिंग होगा तो उनको क्या कर दिया जाएगा, उनको यहाँ से डिस्प्लेस कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। तो इसके कारण से वो इसके खिलाफ में क्या कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे, विद्रोह कर रहे थे कि वो यहाँ पर माइनिंग नहीं होने देना चाहते। अगर माइनिंग हुआ तो उनको वहाँ से हटा दिया जाएगा या उनके घर, मतलब ये फॉरेस्ट हैं वो उनसे छीन लिया जाएगा। तो इन लोगों ने दस हज़ार लोगों ने क्या किया, टेन थाउजेंड पीपल्स ने क्या किया, सत्रह किलोमीटर लॉन्ग चेन बना लिया और पूरे नियामगिरी जो डोंगर था, जो नियामगिरी हिल्स था, उसको क्या कर लिया, कवर कर लिया। मान के चलो ये पूरा फॉरेस्ट हो गया है ना, ये पूरा फॉरेस्ट है, तो इसको चारों तरफ से ऐसे सेवनटीन किलोमीटर का लोगों ने क्या किया, ऐसे चेन बनाकर, घेरा बनाकर इसको घेर लिया और वेदांता जो कंपनी था उसका प्रोटेस्ट करने लग गए कि हम आपको यहाँ पर माइनिंग करने नहीं देंगे ऐसा करके। और उन्होंने नारा दिया या पोस्टर लेकर खड़े हो गए, Vedanta go back, stop mining in Niyamgiri. तो ये बहुत सारे प्रोटेस्ट चले, बहुत सारे इन्वायरमेंटलिस्ट, अभी बताए आदिवासी थे ये, है ना, कुटिया कोंध और डोंगरी कोंध, ये उनका जनजाति है, है ना, यानी कि कम्युनिटी है, एसटी कम्युनिटी, जैसे हलबा, गोंड, बैगा, ये सब अलग अलग क्या रहते हैं, जाति रहते हैं ना, जनजाति, वैसे ही कोंध करके एक जनजाति थी ये। तो बहुत सारे इन्वायर इन्वायरमेंटलिस्ट और सोशल एक्टिविस्ट, मतलब जो क्या करते हैं, पर्यावरण की रक्षा पर अपनी सलाह देते हैं, है ना, या जो इन नॉलेजेबल पर्सन लोग रहते हैं, और वैसे ही समाज के जो नॉलेजेबल पर्सन रहते हैं, सोशल एक्टिविस्ट रहते हैं, उन लोगों ने भी इसका आकर समर, समर्थन किया। लेकिन फिर भी क्या हुआ, यहाँ पर राज्य सरकार जो है, स्टेट गवर्नमेंट ने कोई एक्शन नहीं लिया, है ना, ना ही वेदांता ग्रुप ने पीछे हटने से मना कर दिया। तो इन लोग कहाँ पर जाते हैं, ये जो एसटी कम्युनिटी और जो इनके साथ में जो लोग लोग थे वो सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल करते हैं। पिटीशन फाइल, पिटीशन मतलब क्या होता है, याचिका, गुहार लगाते हैं सुप्रीम कोर्ट में कि ऐसा ऐसा हो रहा है, यहाँ पर फॉरेस्ट को कट करके माइनिंग किया जा रहा है ऐसे करके। तो वहाँ पर एक कमेटी सेटअप की जाती है, कमेटी मतलब समिति, कि उसकी जाँच की जाए कि यहाँ पर सब चीज़ अच्छे से उन लोग लीगल परमिशन लिए हैं कि नहीं लिए हैं, माइनिंग जो हो रहा है वो सही है कि नहीं है, उससे क्या-क्या नुकसान होंगे, क्या-क्या फ़ायदे होंगे, ऐसे करके एक समिति बनाया गया कि वो अपना रिकमेंडेशन देता, सुझाव देता। लेकिन वहाँ पर जब ये समिति ने, समिति गठित किया गया, कमेटी बनाया गया, तो उसने पाया ये जो परमिशन लेके आया थे वेदांता कंपनी, वो सब क्या था, वो था इलीगल। मतलब उन्होंने, उन लोगों ने पैसा वैसा खिला के जो है इलीगल तरीके से परमिशन ले लिया गया था और परमिशन ले लिया गया था। तो ये एक तो यहाँ पर क्या हो गया, इन लोग फ्रॉड कर गए, गलत हो गए। दूसरा क्या था, एक एक्ट बनाया गया है, पेसा एक्ट, है ना। पेसा ये पैसा पैसा करती है वाला नहीं है, पेसा मतलब कि क्या है, इसका फुल फॉर्म है, है ना। पेसा क्या है, Panchayat extension schedule area, Panchayat extension to schedule area. अब ये क्या चीज़ है, देखो पंचायत शेड्यूल एरिया किसको बोलते हैं, जनजातीय क्षेत्र बताए हैं, एक्सटेंशन मतलब विस्तार। अब इसका मतलब क्या हुआ, तो जहां पर शेड्यूल एरिया का जो विस्तार है वहां के पंचायत को कुछ स्पेशल राइट्स दिए दिए गए हैं, मतलब कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं। जैसे कि जो जंगलों को काटना तो मना है, है ना, लेकिन अभी बताए हैं कि ये लोग पूरी तरीके से जो ट्राइबल पीपल हैं वो पूरी तरीके से इसी जंगल पर डिपेंडेंट है, फॉरेस्ट पर डिपेंडेंट है, है ना। लकड़ी लाने के लिए, खाने पीने के लिए जो भी सामान है, इनका पूरा जीवन यहीं पर यापन होता है। तो इनको कुछ स्पेशल पावर, स्पेशल पावर दिए गए हैं या स्पेशल राइट्स दिए गए हैं, है ना। इसी को बोला गया है पेसा एक्ट। पेसा एक्ट, एक्ट मतलब बताया है कानून। तो इनको कुछ विशेष अधिकार देने के लिए, पंचायत को कुछ विशेष अधिकार देने के लिए फॉरेस्ट वाले एरिया में 1996 में क्या किया गया है, यहाँ पर एक कानून बनाया गया था। तो सुप्रीम कोर्ट क्या बोलती है कि सुप्रीम कोर्ट इसको पिटीशन को सुनती है और जजमेंट देती है अपना 2013 में, है ना। 2004 में क्या हुआ था, वेदांता कंपनी को माइनिंग दिया था और आते आते ये पूरा, है ना, चलते चलते मूवमेंट 2013 आ गया। तो यहाँ पर क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट देती है। सुप्रीम कोर्ट क्या बोलती है कि वेदांता जो ग्रुप है कि यहाँ पर के जो लोकल लोग हैं, यानी कि जो कम्युनिटी है, एसटी कम्युनिटी, जनजाति लोग हैं, अगर वो चाहते हैं तभी वहाँ पर माइनिंग किया जाएगा, अदरवाइज वहाँ पर माइनिंग नहीं किया जाएगा, माइनिंग को बैन कर दिया जाएगा, है ना। तो बहुत <clears throat> लॉन्ग प्रोटेस्ट होता है नियामगिरी में, लोग बहुत, है ना, शांतिपूर्ण वो करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, तब बहुत लंबे स्ट्रगल के बाद में उनको क्या होता है, ये फाइनली सक्सेस मिलता है और वहाँ पर माइनिंग जो है नियामगिरी में उसको रोक दिया जाता है। इससे लोगों का क्या होता है, वो प्रोटेक्शन हो जाता है, फॉरेस्ट को कटने से बचा लिया जाता है। तो इससे हम लोगों ने क्या देखा, जो मूवमेंट है Democracy में उसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लोगों ने कैसे Democracy का यूज़ करके या जो हमको राइट टू फ्रीडम मिला है, है ना, उसका इस्तेमाल करके क्या किया है, आ, अपने अपने जो अधिकार हैं, अपने जो राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर Democracy का हेल्प लिया या राइट टू फ्रीडम का हेल्प लिया। अब ऐसे ही हम लोग समझते हैं। तो यहाँ पर अब हम दूसरा स्टोरी देखते हैं जो कि राजस्थान से रिलेटेड दिया गया है। किसके लिए दिया गया है? राइट टू इंफॉर्मेशन के लिए। राइट टू इंफॉर्मेशन क्या है, इसी को अभी देखेंगे आगे। इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग आरटीआई बोलते हैं, राइट टू इंफॉर्मेशन। ये राइट टू एजुकेशन आरटीई से अलग है। राइट टू एजुकेशन ये तो शिक्षा का अधिकार हो गया, ये अलग है। आप लोगों को बताए थे 86 नंबर का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इन ईयर 2002, छः से लेकर आठ, छः से लेकर चौदह साल के जो बच्चे हैं, मतलब क्लास फर्स्ट से क्लास एट्थ तक, उनको शिक्षा का अधिकार दिया जाएगा। ये तो आरटीई है। अभी हम लोग देखने वाले हैं राइट टू इंफॉर्मेशन। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? सूचना का अधिकार, है ना, सूचना का अधिकार। अभी ये क्या है आगे समझेंगे, उससे पहले एक जो स्टोरी दिया गया है इसको समझ लेते हैं। अब ये स्टोरी कहाँ का है, तो ये स्टोरी है सेंट्रल राजस्थान का। राजस्थान का, राजस्थान के बारे में आप लोगों को बताए हैं कि राजस्थान का जो वेस्ट वाला पोर्शन है, है ना, राजस्थान का जो वेस्ट वाला पोर्शन है, यहाँ पर क्या है, थार का डेजर्ट है। तो थार का डेजर्ट है और इस यहाँ पर जो सेंट्रल वाला जो राजस्थान है, यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, बहुत ज़्यादा सूखा पड़ता है। तो ये कैसा है, जो सेंट्रल राजस्थान है, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं, अजमेर हो गया, भीलवाड़ा हो गया, पाली हो गया, है ना। तो ये ड्रॉट प्रोन एरिया है, मतलब सूखाग्रस्त क्षेत्र, यानी कि यहाँ पर पानी बहुत कम गिरता है, तो पानी ही कम गिरता है तो खेती वगैरह भी कम होता है। तो सरकार यहाँ के लोगों को राहत देने के लिए, रिलीफ देने के लिए क्या करती है, कुछ प्रोजेक्ट चलाती है, प्रोजेक्ट चलाती है जिससे कि उनको रोजगार मिले और उनके जीवन यापन के लिए कुछ साधन बने। तो जैसे हमारे यहाँ पर क्या होता है, रोजगार गारंटी जानते हो आप लोग, जिसको हम लोग है ना, नॉर्मली जो सिंपल लैंग्वेज में गोदी वगैरह बोल देते हैं। तो वैसे ही सरकार यहाँ पर भी क्या क्या चलाती है, जो राजस्थान की जो सरकार है, रोजगार गारंटी योजना चलाती है, है ना। पंचायत में पंचायत के माध्यम से अलग अलग उनको क्या होता है, रोजगार गारंटी का काम होता है। जैसे आप लोग देखते होंगे तालाब गहरीकरण हो गया या नया तालाब बनाया जाता है, रास्ता बनाया जाता है, ऐसे अलग अलग क्या होते हैं यहाँ पर काम इसमें इसके अंदर चलते हैं।
तो अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या था, इनको जो बात है ना, इनको जो डेली मिनिमम वेज मिलना चाहिए, मतलब कम से कम इतने रुपए उनको मिलना चाहिए था, वो क्या डिसाइडेड था, ग्यारह रुपये, है ना। जो प्रतिदिन का जिसको रोजी बोलते हैं, एक दिन कम से कम जो एक आदमी जब काम करता है तो उसको ग्यारह रुपये मिलने चाहिए, लेकिन उनको उतने रुपए नहीं मिल रहे थे। जो वो मैन थे यानी कि जो आदमी थे उनको सात से आठ रुपये दिया जा रहा था और जो वुमेन थे उनको पाँच से छः रुपये दिया जा रहा है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है मैन और वुमेन को, इन इनको मैन को ज़्यादा पैसा दिया जा रहा है सेम काम के लिए और वुमेन को कम पैसा दिया जा रहा है। और एक्चुअल में प्रॉब्लम ये था इनको कि जो ग्यारह रुपये है वो क्यों नहीं मिल पा रहा है, इनका जो मिनिमम वेज है वो भी नहीं मिल रहा है उनको, उससे भी कम पैसा मिल रहा है सात या आठ रुपये। अब आप लोग सोचेंगे कि ग्यारह रुपये में क्या होता है, होता ही क्या सर, है ना। तो ये बात बेटा अभी की नहीं है, ये बात है 1987 1988 की। तो उस समय ग्यारह रुपये आज के सौ दो सौ रुपये के बराबर होते थे। तो ये क्या होता है, टाइम के साथ जो मनी है उसका वैल्यू भी क्या होता है, बढ़ जाता है, सॉरी घट जाता है। टाइम जैसे पहले जो दस रुपये में चीज़ आता था अभी वो सौ रुपये में आ रहा है। तो इस टाइप से क्या होता है, उस समय की बात है ये। तो अब यहाँ पर वर्कर्स ने क्या किया, कंप्लेंट किया, गवर्नमेंट के पास में जाके कंप्लेंट किया कि हमको जो मिनिमम वेज है वो क्या हो रहा है, वो भी नहीं मिल पा रहा है। तो गवर्नमेंट ने भी कोई एक्शन नहीं लिया, बहुत इधर उधर उन लोग क्या क्या गए, अलग अलग गवर्नमेंट ऑफिसर्स के पास में शिकायत करने गए, पर कुछ नहीं हुआ, कोई एक्शन नहीं हुआ। तो उन्होंने क्या किया, जो वहाँ पर जो लेबर्स थे, जो वर्कर्स थे, उन लोगों ने क्या किया, एक संगठन बना लिया, एक एसोसिएशन बना लिया। अभी जैसे बताए थे उड़ीसा में जो कोंध कम्युनिटी है उनके जैसा। क्या नाम था उस संगठन का, तो मजदूर किसान शक्ति संगठन। मजदूर और किसान मतलब लेबर और जो फार्मर्स है वो मिलकर एक शक्ति संगठन बनाते हैं, मजदूर किसान शक्ति संगठन, मजदूर किसान शक्ति संगठन एम के एस एस, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोल दिया गया। कब बनाया गया ये, फर्स्ट ऑफ मई 1990 में, है ना। तो 1990 में क्या होता है, ये संगठन बनाया जाता है। तो अब ये क्या करते हैं, ये बहुत सारे आंदोलन करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं, हंगर स्ट्राइक करते हैं, मतलब धरना प्रदर्शन करते हैं, भूख हड़ताल करते हैं। जैसे प्रेशर ग्रुप आप लोगों को बताए थे, उनके अलग अलग तरीके होते हैं। तो इन लोगों ने क्या किया, बहुत मास मूवमेंट किया, बहुत बहुत सारे आंदोलन किए और तब जाके क्या हुआ, सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार ने इन पर क्या किया, हस्तक्षेप किया, है ना। केंद्र सरकार, इसका फायदा यही तो है, बता रहे हैं ना कि मास मूवमेंट से या आंदोलन से क्या होता है, जनता को या फिर सरकार को अपनी तरफ आ, केंद्र है ना, अपनी तरफ उनका ध्यान आकर्षित करना होता है, है ना। और ये सरकार पर प्रेशर बनाती है कि उन पर कोई लीगल एक्शन लिया जाए ऐसे करके। तो यहाँ पर सरकार ने, केंद्र सरकार ने इंटरफेयर किया और फिर क्या हुआ, यहाँ पर <clears throat> जब इनसे पूछा गया, गवर्नमेंट ऑफिसर से पूछा गया कि इनको पैसा क्यों कम दिया जा रहा है, तो उन, उन्होंने क्या जवाब दिया कि उन लोग कम काम कर रहे हैं, है ना, काम मतलब जितना होता है तो उससे लेस वर्क उन लोग कर रहे हैं, इसीलिए उनका पैसा काट लिया जा रहा है, है ना। लेकिन अभी इसके बारे में हम लोग देखेंगे कि क्या हुआ, जब और खोजबीन होती है तो अब ये लोग क्या होता है, इसके पीछे पड़ जाते हैं। कौन, जो यहाँ पर जो सरपंच रहते हैं और यहाँ पर जो लोग रहते हैं उनके पीछे पड़ जा पड़ जाते हैं, तो इनके, है ना, बाद में इनके करप्शंस बहुत सारे निकल कर आते हैं। अभी देखेंगे यहाँ पर फिर एक वर्ड दिया गया है मस्टर रोल क्या होता है, है ना। मस्टर रोल क्या होता है ये पूछा जाता है। अगर आप लोग जानते होंगे, है ना, अगर आपके मम्मी पापा रोजगार गारंटी वगैरह जाते होंगे या रोजगार गारंटी कार्ड होगा आपके यहाँ, तो वहाँ पर क्या होता है, उनका डेली हाजिरी होता है, या जैसे आप लोगों का अटेंडेंस रजिस्टर रहता है ना, वैसे ही क्या होता है मस्टर रोल क्या होता है, कितना काम किया गया है उसका पूरा रिकॉर्ड रहता है। जैसे इसका डेफिनेशन क्या गया है, एक ऐसा रजिस्टर होता है जिसमें कि गवर्नमेंट का रिकॉर्ड मेंटेन होता है कि डेली कितना का काम हो रहा है, डेली वर्क डन कितना है, तो किसने कितना आज कितना दिन, है ना, कितना दिन काम किया है, कितना काम किया है, उसका पूरा अटेंडेंस रहता है। जैसे आप लोगों का अटेंडेंस रजिस्टर रहता है ना, वैसे ही मस्टर रोल ऐसे समझ के चलिए। तो ये वो एक रजिस्टर है जिसमें डेली का जो वर्क है वो मेंटेन होता है कि कितना वर्क किया गया है, है ना। तो ये मस्टर रोल पूछ सकता है, ध्यान रखिएगा, एक क्वेश्चन भी दिया गया है। तो फिर अब क्या होता है, इसके बाद आता है एक टॉपिक है पब्लिक हियरिंग। पब्लिक हियरिंग को बोलते हैं जन सुनवाई। जन सुनवाई मतलब कि क्या हो गया, जनता पूरी एक जगह इकट्ठा हो गई है, जैसे ग्राम सभा का मीटिंग वगैरह होता है तो जनता पूरी एक साथ इकट्ठा हो गई और आपस में चर्चा करती है, या कोई, कोई लीडर बनाते हैं, कोई कंक्लूजन निकल के आता है, इसी को हम लोग बोलते हैं पब्लिक हियरिंग या जन सुनवाई, जनता के द्वारा सुनवाई करना। तो अब एम के एस एस ने क्या किया, ये जो एम के एस एस मतलब मजदूर किसान शक्ति संगठन ने, इनको क्या हो गया, केंद्र सरकार ने तो बोल दिया कि इनको जो है, इनका जो मिनिमम वेज है ग्यारह रुपये मिलना चाहिए, तो वो मिल गया। लेकिन अब इन्होंने फिर से खोजबीन चालू की, है ना, और क्या किया, देखा कि वहाँ पर जो सरपंच है, वहाँ पर जो मुखिया है, जो हेड है, वो क्या करता है, बहुत सारे करप्शंस करता है। करप्शन करता है मतलब कि क्या हो गया, ये जो मस्टर रोल रहता है इसमें वो वो घोटाला करता है। क्या घोटाला करता है कि जो आदमी आया नहीं है काम में उसका भी हाजिरी डाल दे रहा है, है ना, और जो आदमी किसी किसी का तो डेथ हो गया है उनका भी अटेंडेंस डाल दे रहा है, जो आदमी मर गया है काम में है ही नहीं इस दुनिया में, उसका भी अकाउंट नंबर दे दे रहा है। मतलब पहले तो अकाउंट नंबर नहीं होता था, हाथ में पैसे देते थे, बैंक वगैरह का सिस्टम नहीं था, तो इसीलिए और ज़्यादा क्या होता है ये, है ना, करप्शन के चार्जेस बढ़ जाते हैं। अब तो सीधे पैसे जो है अकाउंट में आ जाते हैं। तो क्या हुआ, यहाँ पर जो आदमी नहीं है, मिसिंग है, या जो कम दिन काम किया है उसका भी पूरा अटेंडेंस डाल दे रहे हैं और उसका पूरा पैसा ले ले रहे हैं। ऐसे बहुत सारे बिल्डिंग्स जो कि बने ही नहीं हैं उनका भी बन गया है, ऐसे करके पैसा पास करवा लिया है और वो पैसे को क्या कर रहे हैं, अपने लोग यूज़ कर रहे हैं करप्शन के थ्रू, है ना, और अपने जेब भरने में लगा रहे हैं। तो ये सब पूरा क्या हुआ, जब जांच हुआ तब पता चला बहुत सारे ऐसे क्या कर रहे हैं ये लोग, गलत काम कर रहे हैं, बहुत सारे करप्शन कर रहे हैं, घोटाला कर रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं।
तो ये गए सरकार के पास में, है ना, पूछने के लिए ऑफिसर्स के पास में कि ये सब क्या चल रहा है, ये सब हम लोग जानना चाहते हैं। तो इसी को क्या बोला गया, राइट टू इंफॉर्मेशन बोला गया, है ना, यानी कि सूचना का अधिकार। अब राइट टू इंफॉर्मेशन क्या है इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। सूचना का अधिकार इसको हम लोग बोलते हैं। सूचना मतलब जानने का अधिकार। तो गवर्नमेंट जो जनता है उसको सरकार के द्वारा क्या दिया गया है, एक अधिकार दिया गया है। तो इसी सबको देखते हुए 2005 में एक कानून बनाया गया था, एक एक्ट बनाया गया था। इसी को बोलते हैं right to information act, R T I act, है ना। कब आया था ये इंपॉर्टेंट है, ईयर इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आरटीआई एक्ट कब आया तो 2005 में आता है। सूचना का अधिकार इसको बोलते हैं। अब ये सूचना का अधिकार क्या होता है, सूचना मतलब हमको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो हमको मिलेगा, हम लोग पूछ सकते हैं। जैसे इसका एक बेस्ट एग्जांपल है, आप लोग जानते होंगे कि बोर्ड पेपर आप लोग दिला रहे हो अभी, है ना। तो बोर्ड पेपर में क्या होता है, किसी किसी का कम मार्क्स आ जाता है, नंबर कम आ जाते हैं। तो वो क्या करते हैं, अपना जो मार्कशीट है वो फिर से खुलवाते हैं, फिर से चेक करवाते हैं, तो कि हमने तो अच्छा पेपर बनाया था, फिर हमारे नंबर कम कैसे आ गए। तो ये आप लोगों ने कैसे किया, तो उसका एक फॉर्म आता है, आरटी का फॉर्म, है ना, उसको भरना पड़ता है। यानी कि इसी को हम लोग जानना चाहते हैं कि हमारा नंबर कम क्यों आया है, तो फिर से वो रीचेकिंग होता है या उसको फिर से खोला जाता है और फिर आपका नंबर बताया जाता है। तो कई लोगों का नंबर उसमें बढ़ जाता है। तो यही क्या है, सूचना का अधिकार, कि आपको अधिकार है कि आप जान सकते हो कि जब आपने अच्छा को अच्छा पेपर बनाया था तो आपके नंबर कैसे कम आ गए। वैसे ही अगर जैसे मान के चलो रोड बनना है, है ना, अब वो रोड दो साल से पड़ा हुआ है, ऐसे ही बन नहीं रहे, तो हम लोग पीडब्ल्यूडी के ऑफिस में जाके पता कर सकते हैं, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में, कि दो साल से जो सड़क बन रहा है वो बना ही क्यों नहीं है, या पतला सड़क बना है या टूट गया, जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए हमको, जिस भी, है ना। जैसे पिछले वाले एक चैप्टर में बताया था क्लास नाइन्थ में कि एक महिला रहती है, उसका राशन कार्ड नहीं बनता है, तो बहुत दो तीन बार अप्लाई कर चुकी रहती है, तो जाके फिर लास्ट में आरटीआई फॉर्म लगाती है, तो उसको पता चल, है ना, तब वो फिर बताएगा क्यों नहीं बना है। और सरकार को ये बताना ही होता है, मतलब उस जो ऑफिस, ऑफिस रहता है, है ना, जिस भी ऑफिस, ऑफिस या ऑफिसर्स रहता है, उसको बनाना, बताना पड़ता है कि क्यों उसका काम नहीं हुआ है या ये सब क्या चीज़ है। तो इसी को बोलते हैं हम लोग सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन। ईयर ध्यान रखेंगे 2005 में आया था ये। अब इसके बाद जो लास्ट टॉपिक आता है इस चैप्टर का, वो है पीस मूवमेंट, यानी कि शांति आंदोलन। तो ये पीस मूवमेंट का एम क्या था, क्यों ये चलाया गया था, तो आप लोग, आप लोगों ने दो वर्ल्ड वार के बारे में पढ़ लिया है, world war one, world war two और कोल्ड वार, ऐसे बहुत सारे हम लोगों ने वार के बारे में पढ़ा है। तो इसमें क्या हुआ है, इसमें हम लोगों ने देखा बहुत सारे तबाही हुई, डिस्ट्रक्शंस हुए, करोड़ों लोग मारे गए, बहुत सारे लोग बेघर हो गए, पूरा देश तबाह हो गया। तो इसी को देखकर क्या किया गया, लोगों के द्वारा पीस मूवमेंट यानी कि शांति आंदोलन चलाया गया था। अब ये पीस मूवमेंट का और क्या क्या इंपॉर्टेंस था, तो शांति स्थापित करना इसका मेन है ना, to establish peace in the world. और उसके बाद यहाँ पर युद्ध को रोकना, वार को रोकना, जो न्यूक्लियर वेपन्स थे उसको रोकना, या जो डिसआर्मामेंट को इनकरेज करना। डिसआर्मामेंट मतलब क्या होता है, हथियार को, आर्नामेंट मतलब क्या होता है, हथियार, तो हथियारों का कम से कम प्रयोग, है ना, यानी कि उसको एकदम लिमिट कर देना, बहुत कम प्रयोग करना, या फिर उसको बिल्कुल ही स्टॉप कर देना। तो यही चीज़ क्या कहलाता है, डिसआर्मामेंट कहलाता है। डिसआर्मामेंट मतलब हथियारों को या तो बहुत कम कर दिया जाए या उनको ख़त्म कर दिया जाए, रोक दिया जाए। तो इसके लिए पीस मूवमेंट स्टार्ट किया गया था, शांति बनाने के लिए, है ना, युद्ध को रोकने के लिए, न्यूक्लियर वेपन खत्म करने के लिए। अब पूछा जाता है, क्वेश्चन आता है कि जो ये जो मूवमेंट था, है ना, पीस मूवमेंट, ये कहाँ से स्टार्ट होता है? तो ये स्टार्ट होता है जापान से, है ना। पीस मूवमेंट जो है, शांति आंदोलन जापान से स्टार्ट होता है। अब क्यों आप लोग बताइए, कॉमन सी बात है, आप लोग, आप लोगों ने वर्ल्ड वार टू में पढ़ा है। वर्ल्ड वार टू में 1945 में, 1945 में अमेरिका क्या कर देता है, जापान के ऊपर में दो बम गिराया, बम गिराया था, याद है आप लोगों को, 8 अगस्त 1945, है ना, 1945 हिरोशिमा में और नागासाकी में 9 अगस्त को। इसका नाम बताए थे लिटिल बॉय और इसका नाम बताए थे जो नागासाकी में गिराया था फैट मैन। तो यहाँ पर जो जापान है वो पूरी तरीके से तबाह हो गया था, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुए थे, बहुत भयंकर तबाही आई थी, बहुत सारे लोग मारे गए थे। तो जापान ने क्या किया था, एक काउंसिल बनाया, एक सदस्य, एक समिति बनाई, Japanese council against atomic and hydrogen bomb, यानी कि जो एटॉमिक बम है या हाइड्रोजन बम है, न्यूक्लियर बम है, उसको ख़त्म करने के लिए एक आंदोलन चलाया या एक काउंसिल बनाई जो इसका विरोध करता था, है ना, ताकि आने वाले समय में ऐसी तबाही ना हो ऐसे करके। तो ये क्या हुआ, फर्स्ट और फर्स्ट जो लार्ज स्केल में यहीं पर प्रोटेस्ट हुआ, है ना, एंटी न्यूक्लियर वेपन का जो अभियान है वो ये जापान में ही चलाया गया था, न्यूक्लियर वेपन्स को ख़त्म करने के लिए। फिर अलग-अलग देशों ने भी अपने अपने जगह पर अलग-अलग मूवमेंट स्टार्ट किए, है ना, जैसे कि डिसआर्मामेंट मूवमेंट कहाँ पर स्टार्ट हुआ, इंग्लैंड में भी हुआ, है ना, क्योंकि इंग्लैंड, जर्मनी बताया था आप लोगों को, जर्मनी ने एयर स्ट्राइक करके पूरा लंदन को तबाह कर दिया था, है ना। फिर उसके बाद जब अमेरिका लंदन, इंग्लैंड और फ्रांस के सपोर्ट में आया, तब जाके क्या हुआ, तब जाके फिर इन लोग थोड़ा स्ट्रांग हुए, लेकिन तब भी इन लोग जीत गए थे वर्ल्ड वार टू में, लेकिन तभी भी इनका हालत बहुत ज़्यादा ख़राब था। तो इन लोगों ने भी क्या किया, सीएनडी चलाया। सीएनडी मतलब क्या है, campaign for nuclear disarmament, campaign for nuclear disarmament. अभी बताएं, डिसआर्मामेंट मतलब हथियारों को ख़त्म करना, है ना। तो कैंपेन मतलब अभियान, न्यूक्लियर जो, न्यूक्लियर जो हथियार है उनको ख़त्म करने के लिए अभियान चलाया गया, किसके द्वारा, इंग्लैंड के द्वारा। तो सीएनडी क्या है, कैंपेन फॉर न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट, किसके द्वारा लॉन्च किया गया, इंग्लैंड के द्वारा। कब किया गया, 1958 में, उन्नीस सौ अंठावन में ये क्या किया गया था, ऐसा अभियान जो है वो स्टार्ट किया गया था। फिर इसके बाद में एक क्या हुआ, लोगों ने यहाँ पर विरोध करना स्टार्ट किया, एल्ड्रेन, है ना, एल्डरमेस्टन मार्च किया यहाँ पर। एल्डरमेस्टन मार्च क्या है, एक्चुअल में एल्डरमेस्टन क्या है, एक जगह है, है ना। तो लंदन से लेकर यहाँ पर एल्डरमेस्टन में एक एक उनका एटॉमिक वेपन रिसर्च था। मतलब एटॉमिक वेपन रिसर्च मतलब वहाँ पर बम वगैरह बनाया जाता था, एटॉमिक के ऊपर में क्या होता है, एटम्स के ऊपर में रिसर्च किया जाता है। अच्छा, ये जो न्यूक्लियर वेपन है किससे बनाए जाते हैं, तो आप लोगों ने साइंस में पढ़ा होगा एक एलिमेंट है यूरेनियम, यूरेनियम जिसका एटॉमिक नंबर 92 और एटॉमिक मास 235 है, है ना। तो उसी से ये क्या है, ये न्यूक्लियर वेपन वगैरह बनाए जाते हैं। तो एल्डर, एल्डरमेस्टन करके एक जगह है यूके में, तो एल्डरमेस्टन मार्च क्या था, अरे दांडी मार्च सुने हो ना, जैसे गांधी जी ने किया था, है ना। गांधी जी ने दांडी से लेकर साबरमती से लेकर दांडी तक ये पूरा दांडी आंदोलन किया था, नमक कर तोड़ो आंदोलन, ये सब। तो वही क्या था, लंदन से लेकर इन लोग यहाँ तक गए। यहाँ पर क्या है, एटॉमिक रिसर्च वगैरह होता था, तो उसको रोकने के लिए, उसको बंद करवाने के लिए ये किया गया था। और इसमें कितने लोग शामिल थे, कमिटी ऑफ हंड्रेड, है ना। कमिटी ऑफ हंड्रेड क्या था, ये एक फिलोसफर हुए, फिलोसफर मतलब दार्शनिक, मतलब या ये जो ज्ञानी व्यक्ति, नॉलेजेबल पर्सन बोल लो, है ना। क्या नाम था उसका, बर्ट, है ना, बर्ट्रेंड रसेल ऐसे करके, है ना। तो बर्ट, बर्ट्रेंड रसेल करके क्या थे, फिलोसफर थे, कहाँ पर, इंग्लैंड में। बर्ट्रेंड रसेल ने क्या किया, कमिटी ऑफ हंड्रेड, मतलब कि हंड्रेड लोगों को एक साथ इकट्ठा किया और ये मार्च करना स्टार्ट किया। लेकिन वहाँ पर सौ की जगह पर हजारों लोग आ गए, लेकिन फिर भी ये क्या हो गया, ये फेल हो गया। फेल क्यों हो गया कमिटी ऑफ हंड्रेड, क्योंकि यहाँ पर कोई भी लीडर नहीं था, लीडरशिप की कमी हो गई। तो यहाँ पर पुलिस आए और इस मार्च पर लाठीचार्ज किया, है ना, बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार कर लिया। तो उसके कारण से लोगों ने आंदोलन ही बंद कर दिया और वो छोड़कर भाग गए। तो इसी को क्या बोला गया था, एल्डरमेस्टन मार्च। कहाँ पर हुआ था ये ध्यान रखेंगे, इंग्लैंड में। कमिटी ऑफ हंड्रेड क्या है, हंड्रेड लोगों का समूह था जो कि ये जो न्यूक्लियर वेपन वगैरह चल रहा था उसके विरोध में, है ना, या डिसआर्मामेंट मूवमेंट स्टार्ट किया था, उसके लिए लोगों के द्वारा सौ लोगों का समूह बनाया गया था बर्ट्रेंड रसेल के द्वारा। अब ऐसे ही अमेरिका में भी क्या हुआ, एंटी न्यूक्लियर वेपन और, और पीस मूवमेंट किया गया एंटी न्यूक्लियर वेपन के लिए। अमेरिका में भी क्या हुआ, यहाँ पर मेनली वुमेन्स लोग निकल कर आए। तो लगभग पचास हज़ार महिलाओं ने क्या किया, है ना, पचास हज़ार जो वुमेन्स थे अमेरिका के, उस उन्होंने साठ सिटी में, सिक्सटी सिटीज़ में, अमेरिका के सिक्सटी सिटीज़ में क्या किया, वुमेन्स ने आंदोलन स्टार्ट किया, है ना, वुमेन्स स्ट्राइक फॉर पीस। इन्होंने क्या किया, एक मूवमेंट स्टार्ट स्टार्ट किया और भूख हड़ताल वगैरह किया, क्योंकि वुमेन्स को बहुत ज़्यादा इससे प्रॉब्लम था, क्योंकि उनके हस्बैंड हो गए या पूरा तबाही हो गया, है ना, जो डिस्ट्रक्शन हो गया था, तो वुमेन्स को बहुत ज़्यादा कष्ट उठाना पड़ता था, है ना। तो इसके कारण वुमेन्स ने क्या किया, लोगों को जागरूक करने के लिए अमेरिका में भी 1961 में अमेरिका में भी पचास हज़ार महिलाओं ने क्या किया था, स्ट्राइक किया था। फिर अमेरिका में क्या किया गया, न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट डे बनाया, डे मनाया गया, है ना। जैसे अलग अलग डे मनाया जाता है, योगा डे, है ना, ऐसे बताएं आप लोगों को, फिर वोटर्स डे, ऐसे बहुत सारे इन्वायरमेंट डे। तो ऐसे ही क्या किया गया, ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट डे कब मनाया गया था, तो ये 20 जून, 20 जून उन्नीस सौ तिरासी में बनाया गया था। तो ये डेट ध्यान रखेंगे आप लोग। तो 20 जून 1983 को कहाँ पर, अमेरिका में न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट डे, यानी कि न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट मतलब वही बताया है कि हथियारों को लिमिट करना या उनको ख़त्म कर देना, तो इसी को क्या बोला गया, न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट डे अमेरिका में मनाया गया 20 जून उन्नीस सौ तिरासी को। तो ये चैप्टर छोटा सा था, यहाँ पर ये क्या होता है, कंप्लीट होता है, है ना। अब एक्सप्लेन करते थोड़ा टाइम हो गया, तो इसको आप लोग थोड़ा स्पीड करके देख लीजिएगा। जय हिंद।